अस्सलाम वालेकुम friends, Android application development की सीरीज़ में ये हमारा लेक्चर नंबर 9 है, जिसमें हम देखेंगे Layouts के बारे में। तो Layouts बेसिकली हमारे पास ViewGroups होते हैं और ये ViewGroups हम यूज़ करते हैं डिफरेंट व्यूज़ को कंटेन करने के लिए। मतलब जो हमारा यूज़र इंटरफेस होता है, जो सामने की स्क्रीन होती है या एक एक्टिविटी होती है, उसके अंदर हम टेक्स्ट व्यू यूज़ करते हैं, बटन्स यूज़ करते हैं, इमेजेस यूज़ करते हैं। ये सारे के सारे किसी न किसी एक पेरेंट व्यू के अंदर होते हैं। जैसे हम देखते आ रहे हैं ConstraintLayout होता है, linearLayout होता है, तो ये सारे क्या है हमारे पास Layouts होते हैं, या इनको ViewGroups भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये जो ViewGroups है ये हमारे पास क्यों जो है एक तरह के नहीं है, मतलब कि ConstraintLayout भी है तो उसके बावजूद भी हमारे पास linearLayout भी है और उसके बावजूद रिलेटिव लेआउट है, मतलब एक नहीं है हमारे पास कई सारे हैं। तो ये जो Multiple ViewGroups है या Layouts है हमारे पास, तो ये क्यों है, आइए अब इसके बारे में discuss करते हैं। तो हमारे पास different Layouts इस वजह से है क्योंकि मेन जो रीज़न है हमारे पास जो हमारा Android होता है वो कंप्यूटर की तरह जो विंडोज़ पीसीज़ होते हैं या लैपटॉप्स वगैरह होते हैं, उनको एक जो है वी रैम होती है, उनकी वीडियो मेमोरी होती है। ठीक है, वी रैम उनको जो है हम देते हैं ताकि जो ग्राफिक्स होते हैं वो कंप्यूटर के अच्छे हो जाए और उनकी रेंडरिंग जो है वो हमारे ऑर्डिनरी रैम के ऊपर ना आ जाए। मतलब जो हमारा अपना रैम होता है, जो अपने एप्लीकेशंस को चलाने के लिए हम यूज़ करते हैं, वो रैम अलग होता है। जो वीडियो मेमोरी होती है वो वी रैम वो जीपीयू के साथ मिल के काम करता है विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में। लेकिन जो Android होता है वो जो है लिनक्स कर्नल के अबाव या टॉप लेवल पर जो है ऑपरेट होता है। तो इससे हमें फ़ायदा ये है कि हमें अलग से वी रैम लगाने की, वीडियो मेमोरी लगाने की ज़रूरत नहीं होती। और ये क्या करता है कि ये जो लिनक्स बेस ऑपरेटिंग सिस्टम्स होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हैं कि जो रैम होती है वो कम टाइम के लिए हमारे पास एम्प्टी रहे। इनका जो विंडोज़ का कॉन्सेप्ट है वो क्या है कि हमारे पास रैम जो है वो ज़्यादा, जितनी फ्री स्पेस अवेलेबल हो रैम के अंदर, तो तभी एप्लीकेशन जो है सही से वर्क कर पाएंगी। लेकिन जो लिनक्स है वो इसके अपोजिट है। लिनक्स का जो कर्नल है वो ये कहता है कि जितनी ज़्यादा एप्लीकेशंस हम रैम के अंदर ला सकते हैं उतनी ज़्यादा एप्लीकेशंस हमारे लिए अच्छा है, क्योंकि यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा रहेगा। यूज़र को ऐसा लगेगा कि जो मैं चाहता हूँ, जितनी एप्लीकेशंस चाहता हूँ वो सारी की सारी रन हो रही है। लेकिन स्पीड को भी जो है हमने देखना होता है कि ऐसा ना हो यूज़र जो है ज़्यादा एप्लीकेशंस रन करे और उसकी जो स्पीड है डिवाइस की वो डाउन हो जाए। और ज़्यादातर जो स्पीड डाउन होती है या फिर जो हमारे व्यूज़ होते हैं Android में, तो वो कब लैग करते हैं? जब हमारे पास प्रॉपरली हमने Layouts को हैंडल ना किया हो। ठीक है, तो जीपीयू क्या होता है? ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट होता है। ये हमारे पास Android में भी होता है और विंडोज़ में भी होता है, मतलब तमाम जो सिस्टम्स होते हैं उनमें होता है। तो ये है कि Android में इसका काम ये है कि इसमें वी रैम नहीं होता, मतलब वीडियो रैम नहीं होती हमारे Android के अंदर, और जीपीयू ही सिर्फ जो है हमारे ग्राफिक्स को कंट्रोल करता है। तो अब अगर हम एक linearLayout या कोई भी लेआउट, अगर एक लेआउट को रखते और हमारा यूआई थोड़ा सा कम्प्लेक्स हो जाता, मतलब इर्द गिर्द कई सारे बटन्स हैं, कई सारे इमेजेस लगी हुई है, जैसे हम आम रूटीन में हम देखते हैं, तो उस वक्त हम ये तो कर सकते कि linearLayout से सारा कुछ बना सकते हैं, ConstraintLayout से उन सारों को हम बना सकते हैं। लेकिन अब नुकसान ये है कि जो linearLayout है ज़्यादातर हमने देखा है कि वो या तो वर्टिकली व्यूज़ को असाइन करता है, व्यूज़ को प्लेस करता है, या फिर वर्टिकली वर्टिकली या फिर हॉरिजॉन्टली। लेकिन अगर हम देखें तो हमारे पास वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली कभी कभार ऐसे व्यूज़ होते हैं कि उनका पता ही नहीं चलता कि कौन सा व्यू किसके साथ लिंक है या किसके रेफरेंस के साथ चल रहा है। तो उस केस में हमारे पास linearLayout काम तो करता है, लेकिन हमें मल्टीपल व्यूज़ ऐड करने पड़ते हैं। लीनियर Layouts कई सारे जो ViewGroups हैं उनको ऐड करना पड़ता है, और उसकी वजह से हमारे पास क्या हो जाता है, जो ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट होता है उस पर जो है बर्डन पड़ जाता है और हमारा जो यूआई होता है वो हल्का हल्का लैग होना शुरू हो जाता है। और हम फिर कहते हैं कि हमारी रैम कम है। रैम का मसला नहीं होता, वो ज़्यादातर एप्लीकेशन के जो अंदर Layouts यूज़ हुए होते हैं तो वो हमारे पास सही तरीके से हैंडल नहीं हुए होते। तो ये डिज़ाइनिंग का पार्ट है, ठीक है। तो दूसरा जो है हमारे पास टाइम को रिड्यूस करने के लिए, मतलब डिज़ाइनिंग से ज़्यादा डिज़ाइनिंग करने से बचने के लिए हम एक लेआउट को दूसरे लेआउट के साथ रिप्लेस करते हैं। जैसे मैंने linearLayout का कहा कि फ़र्ज़ करें हमारे पास, अगर मैं इस इमेज में जाऊं तो ये जो मिडल का हमारे पास लेआउट है तो ये देख सकते हैं हमारे पास लेट से ये सारे बटन्स है, ये दो, ये हमारे पास लेट से एक टाइटल है, ये दोनों भी एक दो बटन्स है, ये हमारे पास लेट से इमेज व्यू है और ये हमारे पास डिस्क्रिप्शन है, ठीक है। तो दो टेक्स्ट व्यूज़, चार बटन्स और एक इमेज व्यू है। अगर ये हम linearLayout की मदद से करना चाहे तो linearLayout या तो वर्टिकली कर सकते हैं या हॉरिजॉन्टल कर सकता है, ठीक है। तो अगर इसमें अब हम देखें तो ना तो ये लग रहा है कि ये दोनों ही सिर्फ, अगर हम इसको देखें तो ये दोनों तो चलो हम कह सकते हैं कि हॉरिजॉन्टल में एक साथ है, लेकिन हम linearLayout की मदद से इन दोनों को तो हॉरिजॉन्टल कर देंगे, लेकिन नीचे वालों को तो फिर वर्टिकल लाने के लिए हम इसको कैसे रिप्लेस करेंगे।
तो इस वजह से linearLayout को हम इस वक्त इस केस में हम जो यूज़ करेंगे, एक तो पेरेंट लेआउट यूज़ करेंगे जो सारे कंटेनर को कंटेन करेगा, उसके बाद हम एक linearLayout यूज़ करेंगे हॉरिजॉन्टल वाला जो इन दोनों को कंटेन करेगा, फिर एक और जो है हम यूज़ करेंगे हॉरिजॉन्टल जो इन तीनों को कंटेन करेगा, और फिर हम एक और यूज़ करेंगे जो इसको कंटेन करेगा, और या एक लास्ट पे एक और यूज़ करेंगे जो इस व्यू को कंटेन करेगा, ठीक है। या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं कि ये जो मिडल वाला है इसको हम तीन जो है ब्लॉक एक ही हॉरिजॉन्टल में रख लेते हैं, ये दूसरा, ये दूसरे वाला जो है इसको हम एक ही हॉरिजॉन्टल linearLayout में रख लेते हैं, और हम क्या कर लेते हैं कि हम एक बटन रख लेते हैं, दरमियान में एक इमेज रख लेते हैं, और एक और linearLayout यूज़ करके हम दो buttons vertical linear layout use करके यहाँ दो बटन। तो ये इतना सारा चक्कर है और इतने ज़्यादा linearLayout हम यूज़ कर रहे हैं, तो ये हमारे जीपीयू को काफ़ी कमज़ोर कर सकता है। तो इस वजह से हम अवॉइड करते हैं इस तरह की चीज़ों को। तो इस वजह से हमें different Layouts की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। और एक है सिचुएशन बेस्ड। सिचुएशन बेस्ड भी वही जो है बात आ जाती है कि कौन सा linearLayout है या कौन सा ConstraintLayout है, कौन सा जो रिलेटिव लेआउट है, तो कौन सा लेआउट किस वक्त यूज़ करना है, ये टाइम पे भी डिपेंड कर सकते हैं। जैसे तो ऊपर वाले पॉइंट में हमने discuss किया है, ये जो है हम सिस्टम को भी देख के जो है इम्प्लीमेंट करते हैं कि मतलब इस वक्त हमें कौन सा यूज़ करना चाहिए। तो ये जो है हम इंशाल्लाह जब अगली वीडियोस बनाएंगे तो अगली वीडियोस में एक एक को हम discuss करेंगे। तो फिर हम बाकायदा से एक एक जो हमारे पास ViewGroup है उस पर काम करेंगे। और ये हमारे पास फिर आगे टाइप्स है, सिर्फ यही नहीं है, इनके अलावा और भी है तीन चार। जैसे इसमें हमारे पास एब्सोल्यूट लेआउट है, वो हमारे पास मिस है, ठीक है। तो इसमें से ये जो लिस्ट मैंने यहाँ पर बनाई हुई है तो ये वो Layouts हैं जो हम ज़्यादातर आम रूटीन में यूज़ करते हैं फ़िलहाल। तो इनसे हम एक एक करके linearLayout पर भी काम करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी चीज़ linearLayout से बन सकती है। मैं कोशिश करूंगा कि एक ही लेआउट, एक कम्प्लेक्स सा लेआउट उठा लूँ और उसको linearLayout से, फ्रेम लेआउट से और टेबल लेआउट से, ConstraintLayout से, रिलेटिव से, इन सारों से मैं या ग्रिड लेआउट से मैं आपको उन, उसके बारे में बता सकूं, ताकि आपको क्लियर हो जाए कि हमें कौन सा बेहतर है और इस तरह के सिनेरियो में किस तरह कौन कौन से सिनेरियोज़ में कौन सा ViewGroup या कौन सा लेआउट यूज़ करना है, ठीक है। तो इतना ही था ये Layouts के बारे में। वीडियो की लेंथ थोड़ी लंबी हो गई है, तो बेसिकली मैं ये चाहता था कि आपको इसके बारे में अच्छे से बता सकूं ताकि आगे वीडियोस में आपको मुश्किल ना हो, ठीक है। तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलते हैं जिसमें हम अलहदा से linearLayout और इन सारे Layouts पे एक एक वीडियो बनाएंगे। तो तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।